नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। 18 फरवरी महाशिवरात्रि, तुलसी में बाँध देना ये एक चीज़ करोड़पति बना देगा। शिव भक्तों के लिए महाशिवरात्रि का पर्व बहुत महत्वपूर्ण और पवित्र पर्व होता है। शिवरात्रि यानी भगवान शिव की रात्रि हर महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को शिवरात्रि का त्यौहार मनाया जाता है। इस प्रकार पूरे वर्ष में बारह शिवरात्रि होती है, लेकिन फाल्गुन कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को आने वाली शिवरात्रि का सबसे अधिक महत्व होता है। इसे महाशिवरात्रि कहा जाता है। महाशिवरात्रि की तिथि शिव जी के भक्तों के लिए किसी महोत्सव से कम नहीं है। इस दिन संपूर्ण भारत में भगवान शिव जी के मंदिरों में आराधना के स्वर सुनाई देते हैं और पूर्ण वातावरण शिवमय हो जाता है। स्त्री हो या पुरुष, बहुत ही उत्सव से शिव जी की पूजा आराधना करते हैं और व्रत रखते हैं। इस बार की महाशिवरात्रि का यानी कि जो पर्व है 18 फरवरी दिन शनिवार को पड़ रही है। जी हाँ, इस बार के शिवरात्रि पर कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग एक साथ बन रहे हैं। यूँ तो शिवजी बहुत ही संतुष्ट और संयमी रहने वाले भगवान हैं, बहुत ही छोटी छोटी बातों से प्रसन्न भी हो जाते हैं। इस संसार में भगवान शिव से ज़्यादा भोले भाले देवता कोई नहीं है, क्योंकि ये जल्दी प्रसन्न होने वाले हैं। एक लोटे जल से ही प्रसन्न हो जाते हैं। जिसके ऊपर शिव जी की कृपा हो जाए तो उसके वारे न्यारे हो जाते हैं, और अगर इन्हें क्रोध आ जाए तो फिर ये यानी कि दुनिया को भस्म भी कर देते हैं अपने क्रोध के ज्वाला में। हालाँकि इतने जल्दी इन्हें क्रोध नहीं आता। भगवान जी को प्रसन्न करने के लिए एक लोटा जल ही काफ़ी है। साथ ही साथ बता दें कि इस बार की महाशिवरात्रि के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग, शिव नामक योग और अमृत सिद्धि योग का निर्माण हो रहा है। महाशिवरात्रि के दिन आप अपने घर पर ही यानी कि सूर्य उदय से पहले उठें और शिवलिंग पर जाकर एक लोटा जल में थोड़ा सा कच्चा दूध, थोड़े से चावल आप डाल के उन्हें स्नान करें, पंचामृत से स्नान करें और फिर आप यानी कि बेलपत्र चढ़ाएं, धतूरा चढ़ाएं, मदार के पुष्प चढ़ाएं। इस तरह से उन्हें आप प्रसन्न करें, क्योंकि भगवान भोलेनाथ को इस दिन एक लोटा जल चढ़ाने से समस्त मनोकामनाओं की पूर्ण हो जाती है। भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की इस दिन पूजा करें। भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का इस दिन विवाह हुआ था। महाशिवरात्रि के दिन ही भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का विवाह होने से यानी कि इस दिन का खास महत्व है। भगवान विष्णु, भगवान शिव और माता पार्वती जी इस दिन बहुत ही प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं, इसलिए इनकी पूजा आराधना में कोई भी कमी ना लाएं और इस दिन चाहें तो व्रत भी रखें। पूरे दिन आप और पूरी रात निर्जला व्रत रखें। हो सके तो इस दिन आप ओम नमः शिवाय मंत्र का नाम जपते हुए पूरे दिन और रात जाप यानी जागरण करें, रात जागरण करें तो विशेष लाभ होता है।
दोस्तों, इस दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बनने के कारण माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा बरस रही है। माँ लक्ष्मी जी, क्योंकि इस दिन सर्वार्थ सिद्धियोग, अमृत सिद्धियोग और साथ ही शिव नामक कई दुर्लभ शुभ संयोग एक साथ बन रहे हैं, जिसके कारण माँ लक्ष्मी जी इस दिन बहुत ही प्रसन्न मुद्रा में रहने वाली हैं। अगर आप महाशिवरात्रि के दिन तुलसी में बाँध देते हैं ये एक चीज़, तो माता लक्ष्मी जी दौड़ी दौड़ी चली आएंगी। माँ लक्ष्मी कृपा से आप मालामाल हो जाओगे। दोस्तों, तुलसी तो सभी लगाते हैं अपने घरों में, लेकिन इस बात को बहुत कम लोग जानते हैं। इसलिए तुलसी के नीचे महाशिवरात्रि के दिन ये चीज़ बांधने से माँ तुलसी का मिलता है ढेर सारा आशीर्वाद। माँ होती हैं आकर्षित, नहीं आते कष्ट। दोस्तों, तुलसी का पौधा अगर आपके घर में लगा है तो ये आपके परिवार के लिए बहुत ही लाभकारी है। तुलसी के पौधे में देवी लक्ष्मी जी का निवास माना जाता है और नियमित रूप से तुलसी के पौधे की पूजा करने से, खास करके महाशिवरात्रि के दिन तुलसी की पूजा करने से लाभ अवश्य मिलता है। वेद पुराण में विस्तार पूर्वक बताया गया है, लेकिन इसी के साथ क्या आप जानते हैं कि महाशिवरात्रि के दिन तुलसी के नीचे ये चीज़ बांधने पर माँ तुलसी का मिलता है आशीर्वाद, आपको सारी खुशी मिल जाती है जिसके आप हकदार हैं। लेकिन तुलसी के नीचे ये चीज़ बांधना भी है ज़रूरी। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक विनती है, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी आध्यात्मिक जानकारी हमेशा आपको प्राप्त होती रहे। और माता तुलसी के लिए एक लाइक तो बनता है। दोस्तों, हिंदू धर्म में तुलसी माता को देवी लक्ष्मी जी के समान ही पूजनीय माना जाता है। भगवान विष्णु जी की पत्नी वृंदा मानकर देव प्रबोधनी एकादशी के दिन तुलसी और शालिग्राम का विवाह करवाने की भी हमारे यहाँ परंपरा है। शास्त्रों के अनुसार जिन घरों में तुलसी का पौधा हरा भरा रहता है उस घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है। भगवान शिव जी की पूजा और प्रसाद में तुलसी का पत्ता होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी माना जाता है, क्योंकि इनके बिना पूजा अपूर्ण मानी जाती है। इन्हीं कारणों से सभी हिंदू परिवारों में तुलसी का पौधा जरूर होता है। अगर आपके घर में भी तुलसी का पौधा है, सुख शांति और समृद्धि के लिए तुलसी को आप महाशिवरात्रि के दिन लाल चुनरी अवश्य चढ़ाना चाहिए। अक्सर लोग जाने अनजाने में कई गलतियां कर देते हैं। लोग तुलसी का पौधा तो लगाते हैं, लेकिन माता रानी को चुनरी नहीं उड़ाते, जिसके कारण उन्हें फलों की प्राप्ति नहीं होती। हमेशा याद रहे, माता रानी को आप महाशिवरात्रि के दिन चुनरी अवश्य उड़ाएं। तुलसी न केवल एक पौधा है, बल्कि ये हमारी माँ है। आपको बता दें कि तुलसी को चुनरी उड़ाकर रखा जाता है, लेकिन इस बात का ध्यान खास कुछ लोग ही रखते हैं। कई लोग ये भी गलतियां करते हैं कि तुलसी की चुनरी काफ़ी पुरानी हो जाती है और फट जाती है, लेकिन कुछ अच्छे दिवस पर ही, कोई शुभ दिवस पर तुलसी की चुनरी लोग बदल देते हैं। लेकिन आपको न केवल त्योहारों पर चुनरी बदलना चाहिए, बल्कि आपको महाशिवरात्रि के दिन भी तुलसी को आप हमेशा यानी नई चुनरी ओढ़ाएं। और क्योंकि माँ लक्ष्मी जी बगैर माँ तुलसी जी बगैर चुनरी की अच्छी नहीं होती और नाराज़ हो जाती हैं, आपको फलों की प्राप्ति नहीं हो पाती। तुलसी में कई दिव्य शक्तियाँ विराजमान हैं।
जो लोग तुलसी विवाह कराते हैं उन्हें कभी कष्ट नहीं आते हैं, स्वर्ग की प्राप्ति होती है, प्रसन्नता मिलती है। दोस्तों, अगर आपके पास चुनरी नहीं है तो आप महाशिवरात्रि के दिन माँ तुलसी को एक लाल मौली धागा ले लें। एक लाल मौली धागा में आप यानी कि चाहें तो पांच हल्दी की गांठ बांध करके और अपनी मनोकामना बोलते हुए तुलसी के नीचे बांध दें। दोस्तों, ऐसा करने से आपकी मनोकामना भी पूर्ण हो जाएगी और माता लक्ष्मी की कृपा से आप को करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। खाली पौधा कभी भी आप घर में ना रखें, हमेशा तुलसी के नीचे एक लाल मौली धागा जरूर बांध के रखें, वरना तुलसी माता नाराज होती हैं, आपको फलों की प्राप्ति नहीं होती। दोस्तों, तुलसी के पास आपको कड़वे बोल वचन नहीं बोलना चाहिए। इसके आसपास जूते चप्पल झाड़ू पोछा रखना भी पाप माना जाता है। तुलसी के आसपास गंदगी भी नहीं करनी चाहिए। तुलसी के पौधे में शिवलिंग और गणेश जी की प्रतिमा नहीं रखनी चाहिए। तुलसी में कोई भी अन्य पौधा नहीं लगाना चाहिए। तुलसी का पौधा जहाँ भी हो वहाँ पर सदैव साफ सफाई होनी चाहिए। तुलसी के पास कपड़े नहीं सुखाना चाहिए। तुलसी का पत्ता नाखून से नहीं तोड़ना चाहिए। माँ क्रोधित होती हैं। तुलसी के पत्ते सूख कर गिर जाए तो उन्हें कूड़े में नहीं डालना चाहिए, पानी में या फिर मिट्टी में दबा देना चाहिए। तुलसी का पत्ता रविवार को नहीं तोड़ना चाहिए और ना ही आपको रविवार के दिन पूजा करनी चाहिए। तुलसी के पास सुबह शाम एक शुद्ध घी का दीपक जरूर जलाना चाहिए। दोस्तों, महाशिवरात्रि का पर्व बहुत ही शुभ होता है। इस बार महाशिवरात्रि पर कई शुभ योग बन रहे हैं, इसलिए माता लक्ष्मी की खास कृपा बरस रही है। तो माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए तुलसी के नीचे आप एक लाल मौली धागा ले लें, पांच हल्दी की गांठ बांधकर आप अपनी मनोकामना बोलते हुए जरूर बांधें, या फिर आप चाहें तो आप खाली मौली धागा यानी एक लाल मौली धागा खाली भी बांध सकते हैं। इससे भी आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी, माँ लक्ष्मी कृपा बरसेगी, कभी भी आपको धन की कमी नहीं होगी। या फिर आप चाहें तो एक लाल मौली धागा ले लें और आप पांच उसमें लौंग बांधकर ही आप यानी कि बांध दें, तुलसी के नीचे बांधें तो आपकी कोई भी मनोकामना अधूरी नहीं रहेगी, धन संपत्ति में इजाफा होगा, माँ लक्ष्मी कृपा बरसेगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। तो आपको महाशिवरात्रि के दिन ये चीज़ें बांधना है और अगर आपको लाल मौली धागा ना मिले तो एक लाल चुनरी ही आप तुलसी के नीचे जरूर बांध दें। इससे भी माता तुलसी के साथ साथ माता लक्ष्मी कृपा प्राप्त होगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय माँ लक्ष्मी।